हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अलका और स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं बनाने जा रही हूँ रबड़ी। अगर बाज़ार जैसी रबड़ी घर पर ही बन जाए तो उसकी तो बात ही कुछ और है। तो चलिए फटाफट इस रेसिपी को बना लेते हैं। तो कुछ मीठे की शुरुआत करते हैं। चलिए कुछ मीठा हो जाए। रबड़ी बनाने के लिए मैंने लिया हुआ है एक लीटर दूध। मैंने फुल क्रीम दूध लिया हुआ है। पहले इसे पकने देते हैं, इसमें उबाल आने देते हैं। देखिए दूध में उबाल आ गया है और अब हम इसे एक बार चला देंगे। दूध में जैसे जैसी मलाइयाँ पड़ती जाएँगी, हम उसकी लेयर को ऐसे साइड पे करते जाएँगे। जितनी बार मलाई पड़ती जाए उतनी बार आप इसे ऐसे साइड पे करते जाएँ और गैस का फ्लेम आप मीडियम रखें। और एक बार ऐसे बीच बीच में इसे चलाते भी रहें ताकि नीचे से चिपके नहीं। देखिए जैसे मैं ऐसे साइड पे कर रही हूँ वैसे ही आपको भी करना है। इससे हमारी रबड़ी बहुत ही अच्छी बनेगी, एकदम परतदार जैसे बाज़ार में मिलती है एकदम वैसे ही बनेगी सेम। बीच बीच में इसे नीचे से भी चलाते रहें। ये देखिए, बस ऐसे ही आप बस मलाई के लेयर को ऐसे ही साइड पे करते रहें। रबड़ी खाना तो सबको ही अच्छा लगता है। घर पर गेस्ट आने वाले हो तो आप इसे फटाफट बना सकते हैं। ये देखिए दूध आधा डल चुका है और मलाई भी काफ़ी सारी इकट्ठा हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर। मैंने चार से पाँच इलायची को क्रश कर लिया है। हम इसमें इसको ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। मैंने दो बड़े चम्मच चीनी लिया हुआ है। आप अपने हिसाब से और भी चीनी ऐड कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो। चीनी को भी अच्छे से मिक्स कर दे रबड़ी में। ये देखिए, दूध और भी पक चुका हुआ है।
बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है रबड़ी। आप इसे फटाफट बना सकते हैं और फटाफट खा सकते हैं, जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो। अब हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। मैंने चार से पाँच काजू और चार से पाँच पिस्ता लिया हुआ, इसे क्रश कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे इसको और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और जो हमने मलाई साइड साइड पे उसको जमा हुआ था, किया हुआ था, उसे हम निकाल देंगे ऐसे। और गैस का फ्लेम हाई करके हम जल्दी से दूध को पका लेंगे। बहुत ही फटाफट बन के तैयार हो जाती है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए कितनी अच्छी रबड़ी बन के तैयार हुई है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। रबड़ी बस हमारी पक चुकी है। मैं रबड़ी को सर्व करने जा रही हूँ। देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye and thanks for watching.